इसके सारे टॉपिक्स तो हमसमें आपको करा चुकी हूँ आज अब हम करेंगे इसकी एग्जाम्पल देखिए पर्सट एग्जाम्पल है। तो देखो इसका मतलब कैसा से पहले सो आपको ढाया ना कौर्इंट अस दियुक्त की गई है और यह पुछे, यह कोई से क्वार्टन में इसके कर रहे है यह लिएक कर रहा है यह श्य, इसके क्वार्टस में दएकया है, यह पोईंहें निकाल ला करने दोओ आपने हमने pq एक strip ले लिए जो कि और से कितने डिस्टेंस पर है Â ik ükैशंतष है है हॏ णॉप किक कि अर्ट वृ को निकालना है हमें यह निकालना है हम स्विक्रिप को निकालेंगे तो भी कर्ते हो arthritis हम करते हैं आया है पहले है थो देखो area होता क्या is ऐरिया क्या होगा। strip का area क्या होगा, length into breadth इतो होगा area क्या होता है, length int to breadth होता है यह हमाए round-tangular shape की एसको length into breadth होगा और यह पे इसकी यहाँ पे, अगर इसकी में बात करें इसकी thickness क्या है delta x, वह इसकी breadth का काम करेंगी और इसकी जो length है यह देखो यह यहाँ से x distance पर है ना यहाँ से तो यह x distance पर है बट यह किसके along है y x सके along है ना तो यह इसकी जो length होगी वो कितने हुजाएगी y तो यह क्या हुजाएगा इसका area y into delta x ठीक है अब यहाँ से y की value को निकाल लो कहां से यहां से यह क्या given है x square by a square plus y square by b square is equals to 1 मुझे क्या चाहिए मुझे y की value चाहिए तो क्या निकाल सकते हूं यहां से y square by b square is equals to 1 minus x square by a square तो y square क्या बन जाएगा b square into 1 minus x square by a square y square is equals to b square a square minus x square by a square यहां से y क्या आजाएगा y क्या आजाएगा देखो आपका B square by A square A square minus X square और पूरी की value के under root तो ये square है अगर आप B square की उपर under root करोगे cancel A square के निचा under root करोगे cancel तो Y की value के आज़ेगी B upon A under root of A square minus X square तो हमारे पस Y की value ही आगी हमने आपे put कर दी ठीक है अब mass को हमने let किया क्या mass को हमने let किया M को हमने let किया mass per unit area क्या let किया mass per unit area तो mass क्या बन जाएगा M into area mass M into area बनेगा ना तो वह यहाँ पे किया होगा है अब अपने let कर लिया क्या X bar and Y bar with the center of gravity of the given laminal receptor को हम करते हैं तो X bar का formula क्या बन जाएगा integration X dm upon dm का integration यहाँ पे जो values होंगी वो क्या होंगी देखो 0 से लेके ए तक होगी इसकी जो maximum value है अ का देखो जो A का coordinate है A का coordinate क्या होगा यहाँ पे X की value क्या है A और Y की value क्या है 0 और अगर मैं इस B coordinate की बात करूँ तो इसका क्या होगा 0 से A बनलब इसकी maximum length अगर मैं इसका coordinate A rate कर जो तो इसकी जो limit होगी, वो क्या होगी, 0 से लेके A तक, इसे तने से निचे भी क्या होगी, 0 से लेके A तक, फिर उसके पास हमें यहाँ पर क्या put करना है, x into dm, तो x और dm क्या है यह, तो value put कर दी, अब आपनी क्या करना है, अब आपने करना है, इसका integration, तो क्या किया, उसके लिए आपने देखो, x²-a²-x² की पावर 1 by 2 है, इसका अगर integration करोगे, तो क्या करोगे, 1 by 2 के अंदर एक पावर एक एड करोगी, और उसको डिवाइड कर दोगे, ठीक है, integration कहाँ से, limit कहाँ से, कहाँ से, कोईगी 0 से, लेकि 1 तक, अब ये a²-x² आपके standard integration होता है, हम 12th class में पढ़ते हैं, जो integration chapter में, तो इसका formula आपको learn होना चाहिए, इसका formula होता है, 1 by 2, a²-x² x by 2, plus a² by 2, sin inverse of x by a, यह आपको learn करना पढ़ेगा, यह integration का formula है, a²-x² यह formula होता है, आपको learn करना पढ़ेगा, उसके बाद जहाँ-जहाँ x है, वहाँ-वहाँ-e put कर दो, minus 1 by 2, यहाँ पे a² already है, minus a, यहाँ पे x की जिंगे क्या put करोगे, a², तो a² की पावर 3 by 2, 2 से 2 कर जाएगा, क्या पचेगा aq, इसे तरह ऐसे यहाँ पे जहाँ-जहाँ x है, वहाँ-वहाँ-e put कर दो, तो जब यहाँ पे a put करोगे a²-a², तो 0 खतम होजेगा, यहाँ पे put करोगे a² by 2, sin inverse a by a, a by a is 1, तो यहाँ पे जब put कर आपने तो यहाँ आगया, अब sin की value 1 का होती है, sin 0, 0 होता है, sin 91 होता है, तो मैं इसको लख सकते, sin inverse into sin pi by 2, तो sin inverse से sin कर जाएगा, क्या पचेगा pi by 2, तो a² by 2 into pi by 2 क्या बंचेगा, pi by 4 into a² रूपर यह तम, तो जो आप इसको 4 को उपर ले जाओगे, 3 को निचे रखोगे, a से कर जाएगा, तो क्या आएगा, 4 a by 3 pi, समझ में आया, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ calculation वर्क किया हुआ है, यहाँ पर direct integration कर दे, यहाँ पर integration का formula लगा दिया, x के ज़ेगे a put कर दे, solve करने के बाद हमारा answer क्या हैंगा, 4 a by 3 pi, अब हम निकालते हैं y के लिए, तो y बार क्या हो जाएगा, limits, 0 से लेके यह तक, y by 2, अब हम y by 2 क्यों ले रहे हैं, देखो, y by 2 इसलिए रहे हैं, क्योंकि यह जो है, यह पूरी y का क्या है, half है, इसलिए हम क्या लेके चल रहे हैं, y by 2 लेके चल रहे हैं, y by 2 into हमारे जो value थी, वो क्या थी, dm a square minus x square, इसे तरह से यहाँ पे, 0 से a a square minus x square, अब यहाँ पे क्या किया, आपने y की value को put कर गिया, देखो, y की value हमने क्या निकाली थी हाँ से, जो हमने solve किया, y की value यह थी ना, b square by, b by a a square minus x square यह थी, देखो, आपको बता देखतू, तब बचाओगे बना, देखिए, y बार आगया आपके पास, कितना, 0 से a, 1 by 2, y, a square minus x square, ठीक है, अब y पता है, मुझे y की value क्या है, y की value है, b by a, a square minus x square, तो इस y की value, यहाँ पत करो, क्या बनेगा, 1 by 2, b by a, a square minus x square, अंडर रूट, और एक अंडर रूट है, a square minus x square, अंडर रूट, तो जब इन दोन की multiplication करोगे, तो क्या बन जाएगा, a square minus x square, ठीक है, समझ में आ गया, तो वह यहाँ पर किया हुए, यहाँ पर direct किया हुए, मैंने उपको बता दे की कैसे किया हुए, इसे तरह से नीचे कर दोगे, अब यहाँ पर क्या करना है, a square minus x square का integration करोगे, a square minus x square का, with respect to x, तो क्या बन जाएगा, इसका तो बन जाएगा, a square x minus x square का, बन जाएगा, x cube by 3, और नीचे a square minus x square का, जो general formula मैंने आपको बताया, वही लगाना है, अब जहाँ जहाँ x है, वहाँ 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 a put कर दो, जहाँ जहाँ x है, वहाँ वहाँ a put कर दो, यहाँ पर भी जहाँ जहाँ x है, a by a, a by a1 होता है, तो sine inverse into 1, अब हमें पता है कि, sine की value 1 कभ होते है, जब sine pi by 2, तो मैं इसको sine pi by 2 लग सकती हूँ, इससे कट हो जाएगा, तो क्या बचेगा, pi by 2, 1 by 2 a square, into pi by 2, क्या बन जाएगा, a square by 4, pi by 4 a square, ठीक है, जब आप इसको कट करोगे, तो आप cancer क्या आजाएगा ही, तो center of gravity के points के आगए, 4 a by 3 pi, 4 b by 3 pi, यह आपको निकालने थे, यह question कर लेना, बट अभी जो हम question करेंगे, most important है, तो उनके आने के chances बहुत बहुत जादा है, वो यह question है, तो मैं आपको पहले बता देती हूँ, यह जो question आपको important हैं बताए हो, उनको मत skip करके जाना, most important, और यह भी आपका most important question है, यह आप पिछल पर उठाके देखना है नो, हर बार आता है यह वह बहुत जाए है, मैं अब इन तीनों में से आते हैं, तो मैं इसको करते हैं, जिनों को one by one, देखो, सबसे पहले है, find the center of gravity of the arc of asteroid, आपको पता होना चाहिए, हाँ पर तो given भी है equation, अगर asteroid, आपको यह पता होना चाहिए, equations यहाँ तो नहीं चाहिए, रसी की ellipse की equation हमने देखी, क्या होती है, आपको लर्न करने होगी, एक्स की पावर 2 बाई 3, प्लस य की पावर 2 बाई 3, इस इक्वेशन होती है, यह asteroid की equation होती है, ठीक है, और asteroid की figure पता होना चाहिए, यह asteroid की figure कैसी होती है, asteroid की figure होती है, तो इस chapter में जितने भी questions हैं, जितने भी examples, इतने भी theorem हैं, उन सब की equation, उन सब की diagram, पता होना चे की कौन सा कैसी बनता है, एस तोर की figure होती है, यह चारो क्वाइट में है, यह point A, यह point A-, यह point B, यह point B-, ठीक है, अब हमने क्या करना, हमने इस के center of gravity निकाल लिए, तो उसके लिए हमें कोई strip लेट करनी पड़ेगी, तो यहाँ पे हमने यह P-Q strip लेट कर ली, ठीक है, अब देखो, हमें क्या निकालने है, A-B के center of gravity निकालने है, और equation हमें पता यह होती है, तो coordinates of A, यहाँ पे A का coordinate क्या होगा, A, 0, x-axis पे A, y-axis पे 0, यहाँ पे क्या होगा, 0, तो वह यहाँ पे लिख्यों है, P-Q हमने एक strip कंसिडर कर ली, इसके तो थिकनेस है, अब देखो, अभी तक जो हम कर रे थी, वो अलग था, यहाँ पे मैंने आपको यह बताया था, यहाँ पे R आ गया, मैंने आपको यह बताया था, कि जहाँ पे R का जाए, नहीं हमें क्या formula यूज़ करना है, मैंने आपको बताया था, 1 प्लस देखो ds is equal to 1 plus dy by dx का whole square और इसकी under root यह आपका formula यूज़ करने पड़ेगा क्या निकानने के लिए इसकी आपकी length निकानने के लिए यह आपको learn होना चाहिए ठीक है अब देखो dy by dx क्या आपके पास है नहीं हमारे पास तो नहीं है तो क्या करो इस जो given equation है इसका क्या कर दो differentiation कर दो क्या कर दो differentiation तो इसका differentiation करूँगी तो क्या होगा 2 by 3 आगया जाएगा x 2 by 3 में से 1 को मैं minus करूँगी तो क्या बनेगा 3 lc म 2 minus 1 that is 1 by 3 तो इसकी power minus 1 by 3 plus y का अगर मैं x respect में करूँगी तो क्या होगा देखो 2 by 3 आ गया जाएगा y minus 1 by 3 और y का क्या बंज़ेगा dy by dx is equal to इसका क्या बंज़ेगा 0 तो यहां से हमें क्या चाहिए हमें तो dy by dx चीए तो इस फ़ली टम को तो रखो यहां 2 by 3 y की power minus 1 by 3 dy by dx और इसको ले जो वहां तो यह क्या बंजी की minus 2 by 3 x की power minus 1 by 3 यहां से dy by dx निकालो dy by dx क्या निकलेगा dy by dx is equal to minus 2 by 3 x की power minus 1 by 3 अपोन यह के रिचे चला जाएगा 2 by 3 y की power minus 1 by 3 clear है? यह कट जाएगा यह उपर चला जाएगा क्या बंज़ेगा y by x minus है तो minus 1 by 3 पावर ठीक है? तो वो यहां पर किया dy by dx की बंज़े निकाल रहे हैं अब हमें बता है कि length of arc के जो formula होता है वो यह होता है Cartesian coordinate में ds is equal to 1 plus dy by dx का whole square तो 1 plus dy by dx की value कितनी आई है? minus of y by x अब minus है तो अगर हम square कर यहां पर क्या है? formula में square है न तो उसका square करूँगी मैं देखो minus y by x का square और फिर उसकी power 1 by 3 तो यह क्या बन जाएगा? y by x की power 2 by 3 minus है square करूँगी positive बन जाएगा तो y by x का square बन गया और positive भी 2 की power 1 by 3 तो क्या बन गई? 2 by 3 समझ आ रहा है न? अब यहां पर क्या करो? x की power 2 by 3 को lc m ले लो अब पर क्या बचे का? x की power 2 by 3 plus y की power 2 by 3 समझ आ रहा हो करो? देखो 1 plus y की power 2 by 3 upon x की power 2 by 3 simply solve कर रखा कुछ भी नहीं कर रखा x की power 2 by 3 lc m लो x की power 2 by 3 plus y की power 2 by 3 देखो यह बहुत सिंपल स्टेप है अब यह बन गया x की power 2 by 3 plus y की power 2 by 3 किसके एकवल है? a की power 2 by 3 के तो इसको मैं जब a की power 2 by 3 की लिखोंगी और फिर उसका भी रूट और निच्चे क्या है? निच्चे है x की power 2 by 3 और फिर उसका भी रूट तो रूट का मतलब क्या होता है? 1 by 2 यानि की a की power 2 by 3 और उसकी power 1 by 2 2 से 2 कटोंच हैगा तो क्या बचेगी a की power 1 by 3 इसे तरह ऐसे यहाँ पे भी x की power 2 by 3 और फिर उसकी power 1 by 3 तो क्या बचेगी वो 1 by 3 तो ds की value क्या आगी? a की power 1 by 3 अब 1 x की power 1 by 3 into dx समझा गया? अब क्या करना है? अब दुबारा से हम वो इलैक करेंगी कि x bar y bar वो point है जहाँ पे center of gravity लाई करती है arc a b की तो x bar is equal to x अब यहाँ पे dm नहीं लेंगी यहाँ पे ds लेंगी क्या लेंगे ds यहाँ पे भी क्या लेंगे ds क्योंकि हाँ पे हमने mass की तो बात की ही नहीं हम यहाँ पे ds निकाल ला है हमने तो हम ds का use करेंगे तो इन questions में जो हमारा x bar हो जाएगा तो x bar क्या बन जाएगा? integration ds into x upon integration ds अब limit कहां से कहां तक लेंगे? इस point से इस point तक इस point से इस point तक लेंगे तो वो क्या हो जाएगी 0 से a और 0 से a तो x as it is ds की value कितनी आई है? ds की value आई है a की power 1 by 3 upon x की power 1 by 3 into dx upon निच्चे क्या करना है? integration इसका भी integration 0 से a 0 से a ds की value क्या आई है? a की power 1 by 3 upon x की power 1 by 3 into dx ठीक है? अब देखो a हमारा क्या है? a हमारी क्या है? ये length है ये चीज है तो a constant a को भार ले लो a की power 1 by 3 अंदर क्या बच्चे का? integration 0 से a x upon x की power 1 by 3 ये बच्चे का? और निच्चे क्या बच्चे का? integration 0 से a x की power x की power ये दुखोई तो अपने भारी ले लिया a की power 1 by 3 तो भार ले लोगी 1 upon x की power 1 by 3 इसका मनलब x की power minus 1 by 3 और dx अब ये क्या? x की power 1 ये उपचा की क्या बन जाएगी? x की power 1 minus 1 by 3 तो ये क्या बन जाएगी? 2 by 3 चीक है? अब देखो ये क्या बन गया? ये तो कटो जाएगा integration 0 से a x की power 2 by 3 dx upon x की power 1 by 3 1 by 3 dx integration 0 से a तो इसका integration कैसे करोंगे? x की power 2 by 3 plus 1 upon that term 2 by 3 plus 1 इसका integration कैसे करोंगे? x की power 1 by 3 plus 1 upon minus 1 by 3 plus 1 जो limit होगी वो कहा से कहा तक होगी? 0 से a ठीक है? समझागी बात? अब जब 2 by 3 के अंदर बन आड करोगी क्या बन जाएगा? 5 by 3 इसके अंदर क्या इसको आड करोगी क्या बन जाएगा? 2 by 3 तो ये बन जाएगा x की power 5 by 3 upon 5 by 3 ये क्या बन जाएगा? 2 by 3 उपड़ा के ये 3 by 2 बन जाएगा और क्या बन जाएगा? x की power 2 by 3 तो कटने की बाद आपको जो answer आएगा वो क्या आएगा 2 by 5 into A अब similarly Y देखो आप जब Y बार के नहीं निकालोगे तो formula क्या होगा? formula तो यही होगा जीरो से A Y ds हो जाएगा और नीचे integration 0 से A ds इसका मतलब इस formula में और इस formula में क्या चाहिए है? जहाँ जहाँ X है वहाँ वहाँ Y आजाएगा यहाँ पे X है यहाँ क्या आजाएगा Y? यहाँ Y, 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 Y पर जब last में Y को भी तो क्या पूट कर दोगे? आप A पूट कर दोगे ना? तो answer तो दोनों का same ही आएगा तो इसलिए हाँ पे लिखाऊ है similarly Y bar is equals to 2 by 5 into A तो center of gravity के point के आगे 2 A by 5 2 A by 5, hence all तो कितना easy question है? कुछ भी निया इन question में तो इसलिए है रिएग चेप्टर बहुत easy है ध्यान से कर जाना इसको number आजाएगे आपके इस चेप्टर में कुछ भी निया करना अब next question देखो next question में क्या है center of gravity of area of curve अब यहाँ पे लिख दिया सिधा अब अगर इस बच्चे को यहीं नहीं पता होगा कि यह asteroid के equation है तो क्या होई question कर पाएगा? क्या होई diagram नहीं बना पाएगा? नहीं ना, इसलिए कह रही हूँ कि आपको पता होना जाए कि कौन सी equation किसकी है अब इस question को करने के बाद हमें पता चल लिए कि यह हमारे जी equation है वो asteroid की है तो इसमें asteroid वाला diagram बनेगा यहाँ पे फर्क किया है महाँ पे arc की बात ही गई थी यहाँ पे area निकालना है area निकालना है किसका? इस curve का first quadrant में लाई कर रहा है तो हमने asteroid बना लिया a00a अब यहाँ पे क्या करा? देखो हमें इसका area निकालना है तो हमें इसको करना पढ़ेगा solve तो solve करने के लिए ताकि हमारी calculation easy हो जाए तो उसके लिए हम parametric equations को let करेंगी x की value को let करेंगे कुछ और y की value को let करेंगी अब करने को तो हम इसको a को theta भी let कर सकते थे a sin theta भी let कर सकते थे बढ़ हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि यहाँ question में x की power 2 by 3 है और y की power भी 2 by 3 है तो अगर मैं x को कुछ ऐसा let करूँ अगर मैं इसको कुछ इस तरह से let करूँ कि इसकी power जब 2 by 3 हो जाए तो कुछ कट जाए और मेरी जो calculation वो easy बन जाए इसलिए हमें parametric equation यह let कर ली पड़ेंगी x की value इसको let करना पड़ेगा y की value को यह let करना पड़ेगा समझा गई बात यहां पर points क्या है a,0 यहां पर points क्या है 0,1 तो जब x को a put करोगे तो आपके पास theta कहां से कहां vary करेगा 0 से लेके 90 तक vary करेगा that is pi by 2 to 0 तो theta यहां से यहां vary करेगा अब आपने फिर से एक pq strip consider कर ली इसकी thickness कितनी है delta x है इसका जो distance है यहां से वो क्या है x है ठीक है अब देखो center of gravity कहां लाई करेगा x y by 2 वही बात आप आप यह से पिछले वाले कोशन में थी पूरी y का half है that is y by 2 अब x bar y bar आपने required points लेट कर लिए तो x bar का formula क्या बन जाएगा x into देखो यहां पर क्या बनेगा देखिए यहां पर कि हमने किसी mass की तो बात की नहीं क्यूंकि mass थो हमारे पास है नहीं तो x into देखो अब इसके लिए क्या करेंगे हम हमारे पास formula थो क्या होता है dm में होता है बटब तक हम ने इसका dm नहीं निकाला तो हम let करेंगे क्या M is equals to mass per unit area तो mass क्या हो जाएगा mass हो जाएगा M into area अब M तो as it is रहेगा area क्या होता है length into breath और you can say thickness तो इसकी जो length है वो क्या है यहाँ पे क्या है Y है यह Y है तो है और इसकी जो ठिकने से वो कितनी है delta X तो mass क्या हो जाएगा M into Y into delta X तो यहाँ पे formula क्या होता है X into DM तो DM का काम कौन कर रहा है M Y delta X और you can say DX तो X into Y DX upon यहाँ पे क्या होता है integration 0 to A DM DM की value क्या है DM की value हमेरे पस क्या है M Y delta X इन्होंने क्या किया हुए यहनोंने direct किया हुए M को बहार लेके अब क्या करेंगे हम next step यहाँ पे भी M आएगा यहाँ पे भी M आएगा M constant है तो M को बहार लेंगे M से M कट जाएगा ठीक है अब देखो इसको solve कैसे करना है इसको solve करने के लिए आपको general formula reduction formula जो हम first year में करते हैं वो आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है देखो मैं आपको बता देती हूँ अगर integration की जो elements होती है वो 0 से 2 pi by 2 होनी जी पाइदे condition तो यह है अगर 0 से pi by 2 है तब ही आप एक formula लगा सकते हो और फिर sin की power N dx अब यह depend करता है कि आपका अगर N even है और अगर आपका N odd है और same formula होता है कि 0 2 pi by 2 cos of N dx कि N आपका even है या N आपका odd है अब यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या कि आपने सबसे पहले तो X की value को put किया X की value क्या थी X हमने क्या लट किया हो था A cos cube theta A cos cube theta और cos theta का minus sin theta तो 3 A cos square theta into minus sin theta और into the theta upon integration Y, Y की value क्या थी Y की value थी A sin cube theta into dx dx याने की item यह आ जाएगी अब देखिए जो constant 2 को तो ले लो बाहर अंदर बचे का सिरफ यह minus 3 A A A यानि minus 3 A cube इसको ले लो बाहर यहाँ से minus 3 A A minus 3 A square इसको भी ले लो बाहर तो minus यहाँ पर 3 A cube यहाँ 3 A square कर जाएगा उपर क्या पिछे का सिरफ A यहाँ पर भी minus यहाँ पर भी minus minus से minus कर जाएगा तो उपर क्या बचा उपर बचा हमारे पास cos cube theta sin cube theta sin theta cos square theta तो sin cube theta और sin theta बेस से में power होजेगी add क्या बनेगा sin की power 4 theta cos cube theta cos square theta बेस से में क्या बनेगी cos की power 5 theta समझा गया यहाँ पर यह minus 3 A A तो भार चला गया sin cube theta sin theta बेस से में power add हो जाएगी that is sin power 4 theta और क्या बचेगा cos square theta समझा गया अब cos की power 5 theta हमें करना इसको solve तो इसको solve करने के लिए हम लगाएंगे reduction formula अब देखो 5 कैसा है 5 odd है तो अगर odd value हो तो उसका formula क्या होता है इसको अगर आप n मालोगे इसको अगर हम n consider करके चलेंगे यहाँ पे तो उसका formula होता है n minus 1 n minus 2 यह होता है 5 में से 2 minus करोगी क्या आएगा 3 यही आएगा न 5 में से 1 minus करोगी क्या आएगा 4 5 में से 2 minus करोगी क्या आएगा 3 तो यहाँ पे तो आएगा देखो cos की power 5 theta पे जब अब इसको apply करोगे तो formula होता है sorry sorry मैं गलती से गलत बोलगी n minus 1 यह तो मैं आपको sign का formula बता दिया cos के लिए जब formula होता है n minus 1 into n minus 3 n minus 1 into n minus 3 upon n minus 2 sorry sorry देखो अब यहाँ पे n का काम कौन कर रहा है 5 5 में से 1 minus कोगी क्या आएगा 4 5 में से 3 minus कोगी क्या आएगा 2 काम खतम होगे इसका अब देखो sign की power 4 theta sign की power 4 4 कैसी है even उसके लिए क्या formula है n minus 1 n minus 3 n minus 5 अपसोन नीचे के आएगा n n minus 2 n minus 4 देखो 4 4 में से 1 minus कोगी क्या आएगा 3 4 4 में से 3 minus कोगी क्या आएगा 1 clear है अब नीचे क्या है अगर ऐसे 2 इकठे है 2 इकठे में क्या करना होता है इन दोनों को पहले करो add 5 plus 4 कितना बनेगा 9 अब 9 में से 2 minus कोगी 7 7 में से 2 minus कोगी 5 5 में से 2 minus कोगी 3 3 में से 2 minus कोगी बन ये जो formula है ये अलग-अलग है अगर सिरफ close के परवर 5 θटा होता तो हमीं formula लगाते अगर सिरफ ये होता तो हमीं formula लगाते बट जब ऐसे combination में है तो उपर तो formula लगेगा cos के लिए n-1, n-3, sin के लिए n-1, n-3, n-5, और निच्ची क्या लगेगा इन तोनों की addition, minus 2, minus 2, minus 2, clear है? एसी हाँ पर लगाओ formula, sin की power 4 theta के लिए 4 minus n-1, यानिकी 3, 3 minus 2, यानिकी 1, यानिकी n-1, n-2, जब power even हो तो, cos square theta, 2 कैसा है, even है, तो इसके लिए formula क्या बनेगा 2 minus 1, ये power 2 है, तो हाँ पर खतम हो जाएगा, n-1, that is, 2 minus 1 into 1, निचे देखो, 4 plus 2 को add करो, क्या बनेगा 6, 6 minus 2, 4, 4 minus to 2, ठीक है, और साथ में क्या आएगा, pi by 2, क्योंकि दोनों even है, अब क्या करना, अब आपने इनको solve करना है, 4, 2, 3, 1, 4, 2, 3, 1, जो भी कट्रास को काटके, जी आपका answer आजाएगा, fine है, समझा है, देखो, ये introduction formula है, deduction formula पताना चाहिए, अगर ये odd है, तो n-1, n-2, अगर even ह है, तो ये, निच्चे इन दोनों के addition, minus 2, minus 2, चीक है, अब similarly, y बार निकालेंगे हम, तो y बार के लिए क्या करेंगे, y वाले टम को divide कर दें, क्योंकि वो half है, तो 1 by 2, अब यहाँ पर limits कहां से कहां तक vary करेगी, y के लिए, 90 से 0, 90 से 0, 0 to, you can say, pi by 2 से, क्या किया, आपने द देखो, इसको हम किस तरह से करेंगे, हमारे पास जो ये है, y by 2 हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि इसका, यानि कि ये जो point है, y इसका होगा, y by 2 होगा, तो देखो, हमारे पास जो formula होता है, वो क्या होता है, y bar is equals to integral 0 से a, y dm होता है, तो y के जिंगे क्या लेना है, y by 2, तो integral 0 स a, y by 2, dm, और यहाँ पर integral 0 से a, dm, चीक है, अब यहाँ पर क्या करो, dm की value को put करो, dm आपके पास क्या था, y by 2, dm, dm हमने अब तक let नहीं किया है, तो dm को let करते है, let m be the mass per unit area, तो mass क्या हो जाएगा, m into area, तो m तो estres रहेगा, अब इसका area क्या बन जाएगा, देखो, इसका area क्या बनेगा, इसकी length तो क्या है, y है, और इसकी thickness हम क्या let करते है, delta x, तो इसका area क्या बन जाएगा, y into dx, ठीक है, अब देखो, इसको यहाँ पर put कर दो, y by 2, m की value क्या है, dm की value क्या है, m into y dx, upon यहाँ पर भी m into dx, और into y, integration, integration, अब m को बहार ले लो, m को बहार ले लोगे, यहाँ से भी m को बहार ले लोगे, तो यह क्या बचेगा आपके पास y, अब 1 by 2 को भी बहार ले रखा, इन्होंने क्या से कर रखा है, इन्होंने direct कर रखा है, 1 by 2 बहार ले लिया, m से m कट जाएगा, तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा y square, समझ आ गया अभी y square कैसे बनाए, यह समझ में आ गया, m, m बहार ले लो, यहां से 1 by 2 बहार ले लो, उपर से, यह निच्ची क्या है, m है, तो m से m कट जाएगा, अब अंदर क्या बचेगा, y square dx upon dx into y, तो यह term ऐसे है, तो मैंने आपको solve करके बता दे कि, यह कैसे आया है, अब तो वही काम है, y की value बुट करो, उसका square dx, जो term थी उसका derivative निकालो, dx को हमने निकाला साना, तो यहां पर आजेगा, निच्चे y की value बुट करो, dx की value बुट करो, अब जो a square उनको सबको भाहर ले लो, अंदर क्या बचेगा, sin की power 6 theta, sin की power 7 theta, यहां पर क्या है, 3 भाहरा जाएगा, a cube भाहरा जी का क्या बचेगा, cos square theta, ठीक है, निच्चे बात करें, तो 3 a भाहरा जाएगा, क्या बचेगा, sin cube theta, sin 4 theta, और यह क्या बनेगा, cos square theta, अब यह odd है, यह even है, यह odd है, तो sin की power 7 का क्या बनेगा, 7 minus 1, 7 में से 1 minus कोरो, 7 minus 1, that is 6, 6 में से 2 minus कोरो, 4, 4 में से 2 minus कोरो, 2, 2 में से 1 minus कोरो, that is last में क्या बन, अब पूण, अब इसका देखो, cos square theta, इसका क्या बनेगा, 2 minus 1, that is 1, अब निच्ची कैसे करेंगे, 7 plus 2 का addition करो, क्या बनेगा 9, 9 में से 2 माइनस करो 7, 7 में से 2, 5, 3, और last में, last में क्या बनेगा अब का 1, ठीक है, नहीं, 7, 5, 3, और फिर 1, ठीक है, अब देखो, 4 के लिए, 4 और 2 के लिए 4, 4 में से 1 माइनस करो 3, 3 में से 2 माइनस करो 1, और इसके लिए 2 में से 1 माइनस करो किसी 2, अब निच अच्छी क्या है, 4 प्लस 2 का एडिशन 6, 6 में से 2 मैंस को रोगा है।